नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको jyesth maas ki katha सुनाने जा रही हैं। अगर आपको यह कथा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान विष्णु के अवश्य लिखिए। सात, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए यह कथा। एक बार महर्षि दधीचि ने अपने शिष्यों को जेठ महात्म्य का महत्व सुनाते हुए कहा कि इस महीने में जल देने का विशेष महत्व है। इस महीने में किया गया थोड़ा सा दान अधिक पुण्य प्रदान करता है। भगवान का ध्यान करने वाले मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। देवता भगवान विष्णु अन्नदान, जल्द ही पिंपल दान, चंदन, हल्दी, धन और जूतों दान करने से शांति प्राप्त होती। चंदन का दान करने से देवता आर्षि पितर प्रसन्न होते। निर्जन क्षेत्र में प्राणी मात्र की रक्षा के लिए जल का दान करना चाहिए। छायादार वृक्ष लगाने चाहिए और प्याऊ लगाने चाहिए, जो मनुष्य सक्षम होते हुए नहीं करता। मृत्यु के पश्चात नरक की यातना भोग पपीहे की योनि में। इस विषय में मैं तुम्हें एक प्राचीन कथा सुनाता हूँ, तुम सब ध्यानपूर्वक सुनो। त्रेतायुग के अंत में वेदांतों को जानने वाले नामक एक श्रेष्ठ ब्राह्मण अपनी पत्नी और पुत्र के साथ रहते थे। उनके पुत्र का नाम देव शर्मा था। एक दिन वह ब्राह्मण ध्यान लगाने के लिए वन गए। कुछ समय भगवान विष्णु का ध्यान। वह ब्राह्मण वहां स्थित सुंदर सरोवर का जल वृक्ष की छांव में, जो कि सरोवर के पास में, जो भी सरोवर में जल पीने, वह ब्राह्मण को देखकर डर और पानी पीने से वंचित रह गए, जिसके कारण नन्हे जीव मृत्यु को प्राप्त हो। सूर्य अस्त होने पर ब्राह्मण अपने घर लौट आए, लेकिन अनजाने में हुए पाप भी उनके साथ कुछ समय बाद ब्राह्मण और उनकी मृत्यु हो गई थी। पतिव्रता स्त्री भी अपने पुत्र और घर का त्याग कर ब्राह्मण के साथ सती हो गई कि अज्ञात पाप के दोष से वह ब्राह्मण मृत्यु के बाद कई समय तक की यात्रा कर चातक की योनि में पड़ा और उसकी पत्नी की योनि को चातनी की योनि में दोनों अपने पुत्र के घर के समय पर होने लग जाता है। अपने पूर्व जन्म के कर्मों को याद कर जोर जोर से रोने लगा। उसके पुत्र ने रोने की आवाज सुनकर दोनों को वहां से भगाने और रोने को, परंतु चातक का रोना बंद नहीं हुआ। उसके पेड़ को आग लगा ली जिससे तक पहुंच गई और घायल अवस्था में नीचे पृथ्वी पर गिर पड़े और आपस में अपने कष्टों की बात करने लगे। उनके बातों को सुनकर उनके पुत्र को बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने सोचा कि यह तो मेरे माता-पिता व ब्राह्मण पुत्र तक श्रेष्ठ कृतियों के आश्रम में गया और अपने माता-पिता का सारा वृत्तांत आर्षि को सुनाया। उनसे उनके उद्धार का उपाय पूछने लगा। तब आर्षि ने उसे बताया तुम्हारे पिता पर पूर्व तुम जल्द शांति व्यवस्था करो। तब ब्राह्मण पुत्र ने अर्शियों के अनुसार अपने माता पिता के नाम का निर्जन वन में प्याऊ लगा दिया, जहां पर आने वाले मनुष्य पर अच्छी और जीव जंत जल पीने लगे कि उसके इस पुण्य के प्रभाव से उसके माता पिता चातक चातकी की योनि से छूटकर अपने पुत्र को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हुए बैकुंठ धाम को चले गए। इस प्रकार ज्येष्ठ माह में दान का विशेष महत्व भी मनुष्य प्राणियों, पक्षियों और जीव जंतुओं के लिए जल की व्यवस्था करता है। वह इस लोक में सुखों को भोग कर बैकुंठ धाम को प्राप्त होता। जय हो भगवान विष्णु। आपको यह वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।